तो दोस्तों, जैसा कि एक समय था जब भारत अपने हेलीकॉप्टर और साथ में जो फाइटर जेट है तो इनके लिए विदेशी खास तौर पर रशिया के ऊपर सबसे ज़्यादा डिपेंड किया करता था। जो भारतीय वायुसेना है इनकी रिक्वायरमेंट के हर एक हेलीकॉप्टर और हर एक फाइटर जेट को अगर आप उठा करके देखते हैं तो बेसिकली वो आप सभी लोगों को रशियन ओरिजिन का दिखाई देगा, जिसमें आप सब लोगों को S U thirty M K I, MiG twenty nine U P G, इसके अलावा फ्रेंच ओरिजिन के जो जैगवार और साथ में यहाँ पर मिराज 2000 फाइटर जेट है ये दिखाई देंगे। तो दोस्तों इसके बाद अगर आप हेलीकॉप्टर की भी बात करते हैं तो इसमें भी हम ज़्यादातर ये जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है या फिर जो रशिया है इनके ऊपर सबसे ज़्यादा डिपेंड करते थे। लेकिन आज के समय में भारत ने अपने एविएशन सेक्टर में अपने Lchh हेलीकॉप्टर और साथ में Tejas M K one A fighter jet को लेकर के जो कुछ अचीव किया है इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और साथ ही साथ जो बड़ी न्यूज़ यहाँ पर निकल करके आई है उसके बारे में भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जा करके जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहली जो बड़ी न्यूज़ है वो हमारे Tejas M K one A fighter jet को लेकर के है। जैसा कि हमारी वायुसेना ने एच ए एल के साथ में एक मेगा डील को साइन किया था जिसकी जो कॉस्ट है वो लगभग अड़तालीस हज़ार करोड़ के आसपास थी, जिसके चलते हमारी वायुसेना को 83 Tejas M K one A fighter jet मिलने हैं। तो दोस्तों इन्हीं में से जो पहला Tejas M K one A standard का ट्रेनर फाइटर जेट है वो यहाँ पर हमारी एच ए एल के द्वारा रोल आउट कर दिया गया है, जिसे L T fifty two zero one aircraft कहा जा रहा है। तो दोस्तों जैसा कि पहले यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क हमारी एच ए एल के प्रोडक्शन रेट को लेकर के था, लेकिन अब ये बात ऑफिशियल हो चुकी है कि हमारी एच ए एल के पास में तीन तीन प्रोडक्शन लाइन अवेलेबल है, जिसके चलते इस एयरक्राफ्ट का जो प्रोडक्शन रेट है वो 24 से लेकर के 32 एयरक्राफ्ट पर ईयर तक किया जा सकता है। तो यही से अब आप आइडिया लगा सकते हैं कि आवश्यकता के अनुसार जो प्रोडक्शन रेट है वो कितना ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है। तो इसके बाद में फाइनली पहला जो एयरक्राफ्ट है वो हमारी एच ए एल ने रोल आउट कर दिया है। तो टोटल 10 जो तेजस एयरक्राफ्ट है ये ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे, जो कि Tejas M K one A standard के होंगे। और इसके अलावा जो 73 एयरक्राफ्ट हैं ये ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाने का काम करेंगे और इनको हमारी वायुसेना अपने ऑपरेशंस को कैरी करने के लिए डिप्लॉय करने वाली है। तो दोस्तों कुल मिलाकर के अब हमारी वायुसेना को 83 Tejas M K one A fighter jet time के अनुसार मिलेंगे और ये जो 10 एयरक्राफ्ट हैं ये इसी साल बना करके डिलीवर कर दिए जाएंगे। इसके बाद में पहला जो Tejas M K one A standard का सिंगल सीट वाला एयरक्राफ्ट होगा तो फरवरी 2024 से इसकी डिलीवरी को शुरू कर दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर के अब ना केवल हमारी एच ए एल के द्वारा टाइमलाइन और शेड्यूल को यहाँ पर मैच किया जाएगा, बल्कि इससे पहले जो इसकी डिलीवरी का एग्जीक्यूशन है वो भी किया जा सकता है। और इसके पीछे मैं अब आप सबको एक और बड़ा कारण बताऊंगा। तो दोस्तों हमारी एचएएल ने टाइम से पहले ही जो 15 LCH हेलीकॉप्टर है तो इनको डिलीवर कर दिया है। इसके बाद में अब 145 और जो LCH हेलीकॉप्टर है इनका ऑर्डर दिया जाएगा और जल्द ही इनका जो मास प्रोडक्शन है वो भी हमारी एचएएल के द्वारा शुरू किया जाएगा। तो हेलीकॉप्टर के प्रोडक्शन रेट को बढ़ाने के लिए भी हमारी एचएएल ने तुर्मुक में अपनी जो नई प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ हैं उनको यहाँ पर सेटअप करके इनोग्रेट कर दिया है, जिसके कारण हमारी एचएएल के पास में ये जो LCH हेलीकॉप्टर है तो इनका भी प्रोडक्शन रेट अब आप सभी लोगों को 24 LCH हेलीकॉप्टर पर ईयर के आसपास देखने को मिलेगा और आवश्यकता अनुसार इसको भी यहाँ पर बढ़ाया जा सकता है। तो टोटल भारत के पास में आज के समय में हेलीकॉप्टर को जो आप कह सकते हैं कि प्रोड्यूस करने की जो कैपेबिलिटीज़ हैं ये 60 के आसपास पहुंच गई है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर जो प्रेस रिलीज़ है उसको भी अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जहाँ पर ये बताया गया है कि 145 और जो LCH हेलीकॉप्टर है इनको जल्द ही ऑर्डर कर दिया जाएगा और इनकी भी जो कॉस्ट है वो 45,000 करोड़ के आसपास की होने वाली है। तो अगर आप इन केवल दो प्रोडक्ट या फिर दो एविएशन प्रोग्राम को मिला देते हैं तो इन्हीं के जो ऑर्डर है ये लगभग 90,000 करोड़ से ज़्यादा के पहुंच जाते हैं। तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत का जो एविएशन सेक्टर है ये आने वाले समय में कितनी ज़्यादा तेज़ी से बूम करने वाला है। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।